नमस्कार साथियों, मैं हूं मिकू पाल और आप देख रहे हैं सेवेंथ फेज मिकू पाल। प्रदेश में जितने भी बीटेट सीटेट पास किए हुए भावी शिक्षक साथी हैं जो सातवें चरण में भावी शिक्षक बनने वाले हैं, सभी के मेरा नमस्कार, आभार, अभिनंदन। साथियों 2023 की अभी तक का सबसे बड़ी अपडेट आज दिनांक तीन एक दो हज़ार तेईस है और आज के दिन बिहार सरकार के द्वारा कॉमर्स वाले जो हमारे भाई बहन हैं उनके लिए विज्ञप्ति जारी कर दिया गया है और बहुत कम आवेदन के लिए मौका दिया गया है। चूँकि चौदह दिन का है, चौदह दिन में सभी लोगों को आवेदन फिल कर देना है और इसके बाद एक महीना का भी समय नहीं लगेगा और इनका एग्जाम हो जाएगा। साथ ही साथ एक और बड़ी अपडेट है कि बहुत जल्द कॉमर्स के अलावा भी स्टेट का आवेदन भरने के लिए मौका मिलेगा, चूँकि उसमें अभी समय है, महीना दिन समय लगेगा। फरवरी से हो सकता है कि सभी के लिए मौका मिले, चाहे वो आर्ट्स हो या कॉमर्स हो या साइंस हो, सभी लोगों को एक बार और मौका मिलेगा जिनको मौका नहीं मिला है। ये चूँकि कॉमर्स वाले उन्हीं साथी को पुनः मौका मिला है जिनको पहले बार आवेदन से वंचित किया गया था, उस समय उनको मौका नहीं मिला था। पटना उच्च न्यायालय में जीत के बाद सरकार को कड़ी फटकार लगी और कड़ी फटकार के साथ साथ उन्हें ऑर्डर दिया गया पटना उच्च न्यायालय के द्वारा कि जितना जल्द हो सके कॉमर्स वाले साथियों को एग्जाम कराया जाए। तो इतनी संदर्भ में आज के लिए ये सबसे बड़ी अपडेट है। और बात किया जाए कि क्या कुछ है, तो फॉर्म का जो मतलब फॉर्म फिल करने का जो फीस रखा गया है वो जनरल अभ्यर्थियों के लिए नौ सौ साठ रुपया और अनुसूचित जाति जनजातीय के लिए सात सौ साठ रुपया। अगर उम्र सीमा की बात की जाए तो जनरल पुरुष का उम्र सीमा सैंतीस वर्ष है और जनरल महिला अभ्यर्थी का उम्र सीमा चालीस वर्ष है। और इनके बाद ईबीसी और बीसी जो भी मतलब आरक्षण कोटि के उनके लिए चालीस वर्ष की गई है। और अगर बात की जाए रिजर्वेशन का तो सामान्य श्रेणी यानी जनरल में फिफ्टी परसेंट, बीसी का forty five point five percent और ईबीसी के लिए forty two point five percent, अनुसूचित जाति जनजाति एवं दिव्यांग साथी के लिए फोर्टी परसेंट। तो ये रहा आज का अपडेट और इनका बहुत जल्द एग्जाम भी होने वाला है, फरवरी माह में इनका एग्जाम भी होगा और हो सकता है कि फरवरी में पुनः हम सभी को मौका मिले जो बीएड करके स्टेट के लिए इंतजार में है तो उनको भी एक मौका मिलेगा। चूँकि जो बड़े पैमाने पर जो सीटें रिक्ति रह गई है उनको लेकर के निर्णय लिया गया है कि बहुत जल्द इनका भी एग्जाम कराया जाएगा। लेकिन अभी प्राइमरी के लिए कोई अपडेट नहीं है। प्राइमरी में इतने इतना ही सुनने के आ रहा है कि जनवरी में विज्ञाप विज्ञप्ति तो नहीं, लेकिन नियमावली बन करके तैयार हो जाएगी, नियमावली पर मुहर लग जाएगी और इनके बाद ये सारी परीक्षा होने के बाद ही अब प्राथमिक की बहाली के बारे में कोई प्रतिक्रिया आएगी या फिर मतलब ऐसे ही सुनने के मिल रहा है। बहरहाल जो भी न्यूज़ होगा वो आप लोगों के बीच जरूर दिया जाएगा। तब तक इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी के, आभार, अभिनंदन, नमस्कार।